Hello everyone, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं Class 9th की बुक बीहाइव से सेवन्थ चैप्टर, और चैप्टर का नाम है packing. Packing मीन्स होता है बांधना। तो ये जो स्टोरी है ये तीन दोस्तों की कहानी है जो एक ट्रिप पर जाते हैं और जाने से पहले किस तरह से वो packing करते हैं वो बहुत ह्यूमरस वे में वो बताने की कोशिश कर रहे हैं नैरेटर। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं पढ़ने से पहले, स्टोरी को पढ़ने से पहले उन्हें पढ़ लेते हैं। देखिए, do you like going on trip? क्या तुम्हें ट्रिप पर जाना पसंद है? तुम ट्रिप पर जाना पसंद करते हो? What kind of trips do you enjoy most? किस तरह की जो ट्रिप्स होती हैं वो तुम्हें बहुत आनंद देती हैं। How do you feel about having to pack for trip? क्या फीलिंग्स होती हैं, क्या अनुभव है, कैसा अनुभव होता है जब आप यात्रा के लिए अपना सामान बांधते हो। Have you ever discovered on a trip that you have forgotten to pack a few things you very much need? तो यहाँ पर बताया गया है कि क्या तुमने कभी ऐसा पाया है कि तुम ट्रिप पर जा रहे हो और तुम जो है अपनी बहुत ज़रूरी चीज़ें पैक करना भूल गए हो, और that you can't find them easily, और तुम उन्हें आसानी से वहाँ, अ, मतलब वो तुम्हें आसानी से वहाँ मिलती भी नहीं है। नेक्स्ट देखिए, does this make you angry? क्या ये चीज़ तुम्हें एंग्री करती है, गुस्सा दिलाती है? और does it make you laugh at yourself, या इस बात से तुम अपने ऊपर हँसते हो? तो चलिए पढ़ते हैं स्टोरी। ये एक ऑथर और उनके फ्रेंड्स हैं, जब वो packing कर रहे हैं तब किस तरह से उनकी एक्टिविटी होती है। तो I said I would pack. तो यहाँ पर नैरेटर कहता है कि मैंने कहा कि मैं बांध लूँगा। I rather pride myself on my packing. यहाँ पर नैरेटर ये भी कहता है कि मुझे अपने सामान बांधने की क्षमता पर बहुत ज़्यादा गर्व होता है, मैं गर्व करता हूँ अपने आप पर। Packing is one of those many things that I feel I knew more about than any other person living. तो यहाँ पर नैरेटर कहता है कि packing जो है उन सभी चीज़ों में से एक है जिन्हें मैं फील करता हूँ कि कोई दूसरा क्रिएचर लिविंग पर्सन जो है ऐसा नहीं कर सकता, यानी कि मैं दूसरों के कंपैरिजन में packing बहुत अच्छे से कर लेता हूँ। It surprise me myself sometimes how many such things there are. तो वो कहते हैं कि लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो कभी-कभी मुझे, अ, सरप्राइज कर देती हैं, जब वो मतलब किस तरह से वो होती हैं। तो यहाँ पर इस स्टोरी के माध्यम से राइटर हमें बताने की कोशिश कर रहे हैं। I impressed the fact upon George and Harris and told them that they had better leave to whole matter entirely to me. देखिए तो यहाँ पर जो नैरेटर हैं वो कह रहे हैं कि I impress the fact upon, मैं जो प्रभावित करना चाहता हूँ, किस चाहता था किस किस को, जॉर्ज को और हैरिस को, ये उनके दो फ्रेंड हैं। और उन्हें ये बता, मैंने उनसे क्या कहा, मैंने उनसे बताया कि बहुत अच्छा होगा कि तुम इस मैटर से पूरी तरह से अलग ही रहो, यानी कि packing तुम मत करो, मैं खुद ही कर लूँगा। They fell into the suggestion with a readiness that had something uncanny uncanny about it. तो यहाँ पर जो नैरेटर हैं वो कहते हैं कि जब मैंने ऐसे कहा तो वो तो एकदम से मतलब जैसे खुश हो गए और उन्होंने जो है कुछ ना करने की ठान ली। वो जो है एक तरफ बैठ जाते हैं। अनकैनी मीन्स स्ट्रेंज, मतलब बहुत अजीब सा मुझे फील भी होता है कि वो जो है अचानक से इस बात को मान गए, उन्होंने एक बार भी ये नहीं कहा कि नहीं हम कराएँगे। George spread himself over the easy chair, और जॉर्ज ने अपने आप को एक इजी चेयर के ऊपर फैला लिया, यानी कि अपनी टांगे फैला ली। And Harris cocked his leg on the table, और हैरिस ने भी अपने टांगों को टेबल के ऊपर फैला लिया, दोनों आराम से बैठ गए। This was hardly what I intended. Intended means मतलब मेरा ये प्लान नहीं था जैसा कि उन्होंने किया, तो मैं तो कुछ और ही चाहता था, मैं तो बस उन पे इम्प्रेशन डालना चाहता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि वो इस तरह से करेंगे, मेरा ये प्लान नहीं था। इंटेंडेड मीन्स यहाँ पर प्लान से है। What I had meant of course, वास्तव में मेरा क्या मतलब था इन सबसे, was that I should boss the job, कि मैं जो हूँ बॉस वाली जॉब करूँगा, मैं आराम से मतलब इन्हें ऑर्डर दूँगा और ये काम करेंगे। And that Harris and George should potter about under my direction. तो यहाँ पर पोटर का मीनिंग दिया गया है do some unimportant thing, यानी कि मैं तो उन्हें ऑर्डर दूँगा और वो जो है कुछ अनइम्पोर्टेंट वर्क करेंगे, यानी कि जि, जिस तरह से मैं उन्हें डायरेक्ट करूँगा उस तरह से ही वो काम को करेंगे। I pushing them aside every now and then with oh you here let me do, और मैंने ऐसा कहकर कि मुझे करने दो, तो मैंने तो उन्हें इस काम से एक तरफ हटा दिया। There you are simple enough really teaching them as you might say. तो यहाँ पर नैरेटर कहते हैं कि मैं तो ये करना चाहता था कि मैं जो हूँ उन्हें काम करने दूँगा, मैं उन्हें डायरेक्ट करूँगा और जब वो सही से काम नहीं करेंगे तो मैं उन्हें एक तरफ कर दूँगा और मैं क्या कहूँगा कि तुम एक तरफ हटो और मुझे करने दो, मुझे देखो। मतलब मैं तो ये चाहता था, मैं तो उन्हें कुछ सिखाना चाहता था कि किस तरह से packing होती है, मैं तुम्हें ये समझाऊँगा। और कहते हैं कि मैं ये बताना चाहता था कि देखो ये कितना सरल है।
Their taking in it the way they did irritated me, लेकिन जो उनका तरीका था कि वो मेरे कहते ही एक तरफ बैठ गए, वो चीज़ मुझे इरिटेट कर रही थी, मैं उनसे बहुत परेशान हो रहा था। There is nothing does irritate me more than seeing other people sitting about doing nothing when I am working. यहाँ पर नरेटर कहते हैं कि मतलब इस चीज़ से ज़्यादा मुझे कोई चीज़ इरिटेट नहीं करती कि मैं काम कर रहा हूँ और दूसरे लोग जो हैं मुझे बैठ बैठ कर देख रहे हैं। I lived with a man once who does to make me mad that way. वो कहता है कि मैं एक बार ऐसे ही एक इंसान के साथ रहता था जिसने मुझे पागल बना दिया था इस तरीके से। कैसे? He would loll, लोल का मतलब होता है सोफे पर आराम से बैठ जाना, लेट जाना। ऑन the sofa, वो आराम से पैर फैलाकर सोफे के ऊपर लेट जाता था। And watch me doing things by the hour together, और लेट कर वो मुझे घंटों तक काम करते हुए देखता रहता था। He said it did him real good to look on at me messing about. तो देखिए यहाँ पर नैरेटर क्या कहते हैं, तो वो नैरेटर कहते हैं कि वो मुझे कहता था कि तुम्हें इस तरह से काम करते देखना, परेशान होना मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो मुझे चिढ़ाता रहता था। तो आगे नैरेटर कहता है कि now I am not like that, कि मैं अब ऐसा नहीं था, ऐसा नहीं हूँ। I can not sit still and see another man slaving and working. वो कहता है कि आ, मैं नहीं देख सकता था कि मैं चुपचाप से बैठा रहूँ और जो दूसरा आदमी है वो दास की तरह काम करता रहे, गुलामों की तरह काम करता रहे। I want to get up and supri superintendent. तो वो कहता है कि मैं क्या करना चाहता था, मैं चाहता था कि मैं उठूं और मैं उसे सुपरवाइज करूं, उसे बताऊं कि किस तरह से काम करना है। And walk round with my hand in my pocket. और वो कहता है कि मैं कैसे घूमूं कि मैं अपने हाथों को अपनी जेबों में डालकर और वहाँ पर घूमता रहूँ। एंड टेल हिम, और उसे बताऊँ what to do, कि किस तरह से क्या करना है। It is my energetic nature, और ये मेरा एनर्जेटिक नेचर था, नेचर है। I can not help it. यहाँ पर वो कहते हैं कि मैं जो हूँ उसकी मदद नहीं कर सकता। वो क्या वो क्या है, वो बॉस बनना चाहता था। वो नेचर से कैसा था कि वो दूसरे को सुपरवाइज करे, उसे सलाह दे, उसे बताए कि तुम्हें इस तरह से इस तरह से काम करना है। और वो कह रहा है कि मैं यही चाहता था वहाँ पर भी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। However I did not say anything, फिर भी वो कहते हैं कि मैंने कुछ नहीं कहा। बट स्टार्टेड द packing, और क्या कर दिया, मैंने स्टार्ट कर दिया packing करना। It seem a longer job than I had thought it was going to be. मतलब वो कहते हैं कि बहुत लंबा काम था, ऐसा नहीं कि थोड़ी देर में ही packing होगी, मैंने सोचा था कि ये जो है काफ़ी देर तक चलेगा। But I got the bag finish at last, और मैंने जो है एट लास्ट उस बैग को पैक कर ही दिया, फिनिश कर लिया मैंने अपना काम। And and I sat on it and strapped it. वो कह रहे हैं कि स्ट्रैप्ड का मतलब उसकी जो उसमें जो लेसेस लगी हुई थी, पट्टियाँ लगी हुई थी, उनको बांध दिया और उसके ऊपर बैठ गया। And you going to put the boot in said Harris. Harris ने कहा कि क्या तुमने इनके इसके अंदर बैग के अंदर बूट रख लिए हैं? एंड I looked round, वो कहता है कि मैंने चारों तरफ देखा। And found I had forgotten them, और मैंने पाया कि मैं जो हूँ बूट को रखना भूल गया हूँ। That is just like Harris, और हैरिस तो ऐसा ही है। यहाँ पर नैरेटर कहते हैं कि हैरिस तो ऐसा ही है। He could not have said a word until I I had got the bag shut and strapped. Of course and George laughed. वो कहते हैं कि हैरिस ने तब तो कुछ नहीं कहा जब मैं बैग को पैक कर रहा था, वो जो है बैठ कर देखता ही रहा ऑफ कोर्स, और जो जॉर्ज है वो इस बात पर हंसने लगा। One of those irritating senseless laugh of his, और उसकी जो हंसी थी वो मुझे चिढ़ा रही थी, और वो जो उसकी हंसी थी वो बिल्कुल सेंसलेस थी, यानी कि किसी कोई सेंस नहीं थी उसके हंसने की। They do make me so wild. Wild मतलब यहाँ पर वो बहुत गुस्सा हो जाता है। वो कहता है कि ये जो चीज़ थी कि एक तो बैठ कर देख रहे थे, दूसरा हंस रहा था, ये मुझे बहुत गुस्सा दिला रही थी। I open the bag and pack the boot in. वो कहते हैं कि मैंने फिर से बैग को खोला और मैंने उसके अंदर बूट को रख दिया। And then just as I was going to close it, यहाँ पर नैरेटर कहते हैं कि जैसे ही मतलब मैंने <coughs> मैं उसे बंद करने जा रहा था, a horrible idea occurred to me, तभी एक डराने वाला जो विचार है वो आया, मुझे डराया उस विचार ने। Had I pack my toothbrush, और अपने आप से ही वो क्वेश्चन करता है कि क्या मैंने अपना टूथब्रश जो है पैक कर लिया है। I do not know how it is but I never do know whether I have pack my brush. अब यहाँ पर नैरेटर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं ब्रश को लेकर।
नैरेटर कहते हैं कि मुझे पता नहीं चला कि मैंने जो है अपना टूथब्रश रख लिया या नहीं। वो कहते हैं कि मैं इस चीज़ को लेकर बहुत कंफ्यूज हो जाता था। My toothbrush is a thing that haunted me when I am travelling. तो वो कहते हैं कि ये जो टूथब्रश था, ये जो टूथब्रश है, ये एक ऐसी चीज़ है जो मुझे जो है परेशानी में डाल देती है जब भी मैं यात्रा पर जाता हूँ। And make my life a misery, और जो मेरा जीवन है वो दुख में बना देती है। यानी कि टूथब्रश को लेकर जो नैरेटर है वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, वो हमेशा भूल जाता है कि उसने अपना टूथब्रश रखा या नहीं। I dream that I have not packed, वो कहता है और तो और मुझे तो सपने भी आते हैं इस चीज़ के कि मैंने अपना टूथब्रश पैक नहीं किया। And wake me in a cold press perspiration, perspiration means होता है पसीना। And get out of bed and hunt for it. वो कहते हैं कि मैं तो सोते सोते भी जाग जाता हूँ, मुझे सपना आता है, मुझे ठंडे पसीने आने लगते हैं और मैं अचानक से बैग से बेड से उठ जाता हूँ। और हाउंट मीन्स होता है सर्च करना, और अचानक से मैं अपने ब्रश को सर्च करने लगता हूँ। एंड इन द मॉर्निंग, वो कहते हैं अब सुबह में क्या होता है, I pack it before I have use it. वो कहते हैं कि उसे यूज़ करने से पहले ही मैं उसको पैक कर लेता हूँ। And have to unpack again to get it, और जब मुझे उसकी ज़रूरत होती है मैं दोबारा से उसे अनपैक करता हूँ। And it is always the last thing I turn out of the bag. मतलब यही एक आखिरी चीज़ होती है जो मैं बैग से निकालता हूँ, रखता हूँ, ऐसा करता रहता हूँ। And then I repack the and forgot it, फिर मैं उसे रिपैक कर देता हूँ, दोबारा से पैक कर देता हूँ, भूल जाता हूँ। And have to rush upstair for it at the last moment, वो कहते हैं कि मैं लास्ट मोमेंट तक मतलब दौड़ कर ऊपर जाता हूँ। And carry it to the railway station, और मैं जो हूँ उसे लेकर जाता हूँ रेलवे स्टेशन पर। किस तरह से, wrapped up in my pocket handkerchief, अपने रुमाल में लपेट कर, ठीक है। Of course I had to turn every mortal thing but now and of course I could not find it. तो यहाँ पर देखिए नैरेटर ने ऊपर टूथब्रश के बारे में बातें जो है बहुत बढ़ा चढ़ा कर कही है कि मतलब मैं जो हूँ टूथब्रश को भूल जाता हूँ, मैं इस तरह से जो हूँ उसको वापस लेने जाता हूँ, सीढ़ियों पर भागता हूँ और वो आखिरी चीज़ होती है जो मैं बैग से निकालता हूँ, फिर उसे दोबारा रखता हूँ, फिर भूल जाता हूँ। मतलब वो इस बात को बहुत बढ़ा चढ़ा कर कह रहे हैं। फिर बोलते हैं कि मैं उसे रुमाल में लपेट कर ले जाता हूँ। तो वो ये सारी बातें जो हैं टूथब्रश के बारे में बताते हैं। आगे कहते हैं वो, वास्तव में मुझे अब प्रत्येक सामान्य वस्तु को बाहर निकालना पड़ेगा। ठीक है, अब उसे क्यों निकालना पड़ेगा? क्योंकि उसे जो है अपना टूथब्रश याद आ, याद आ जाता है। क्या ढूँढने के लिए? तब वो कहता है कि नहीं तो मैं उसे, मुझे वो मिलेगा नहीं, मुझे जो है अब सारी चीज़ों को बाहर निकालना पड़ेगा।
अब क्या होता है? I rummaged the thing up into much the same state that they. तो यहाँ पर वो कहते हैं कि मैंने सभी चीज़ों को क्या कर लिया, मैंने सभी चीज़ों को टटोल लिया, देख लिया उन्हें। देखिए यहाँ पर र्यूमर्स का मीनिंग होता है सर्च इन ए हरिड और केयरलेस वे। वो जो है बहुत केयरलेस वे में सभी चीज़ों को टटोलने लग जाता है। जैसे कि आप फिगर में भी देख पा रहे हैं कि किस तरह से जो नैरेटर है सारी चीज़ों को इधर उधर कर देता है। अब देखिए क्या यहाँ पर बताया जा रहा है, must have been before the world was created, मतलब इस तरह से चीज़ों को उलट पुलट कर देता है जैसे कि अ, संसार था, मतलब जैसे कि ये वर्ल्ड था इस अर्थ की, संसार की रचना होने से पहले, मतलब सब चीज़ें इधर उधर अस्त व्यस्त पड़ी हुई थी। इस तरह से उसने पूरे बैग को कर दिया। एंड when I कोज रींड, वो कहता है कि और फिर क्या होता है कि मैंने जो है इस तरह से सब चीज़ों को फेंक वेंक दिया। जब मैंने देखा, of course I found George and Harris eighteen times over. और वो कहता है कि वास्तव में मैंने जॉर्ज और हैरिस के ब्रश को अट्ठारह बार पाया। अट्ठारह मतलब उसे बार बार मिल रहा था उनका brush. But I could not find my own. वो कहता है कि लेकिन मुझे जो है अपना ही नहीं मिल रहा था। उनका ब्रश तो मुझे बार बार मिल रहा था लेकिन मुझे मेरा ही ब्रश नहीं मिल रहा था। I put the thing back one by one. वो कह रहे हैं कि मैंने अब चीज़ों को एक एक करके दोबारा से रखना शुरू कर दिया। And held everything up and shook it shook it. अब वो कह रहा है कि मैंने हर एक चीज़ को पकड़ा और क्या किया, उसे हिलाया, हिला कर देखा। Then I found it inside a boot. वो कह रहे हैं कि फिर मैंने क्या पाया, उसे एक जूते के बूट के अंदर पाया। आई रिपैक्ड वंस मोर। वो जो है फिर से उसने वो सारी चीज़ें पैक करनी शुरू कर दी। When I had finished, I had finished का मतलब है जब उसने अपना काम पूरा कर लिया। वो कहता है कि जब मैंने अपना काम पूरा कर लिया, George asked if the soap was in. फिर जॉर्ज क्या पूछता है कि क्या साबुन अंदर रख लिया है, बैग के अंदर की बात हो रही है कि साबुन अंदर रख लिया है। I said I did not care a hang whether the soap was in और वेदर it was not. तो यहाँ पर जो नैरेटर है वो जवाब देता है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है साबुन इसके अंदर है या फिर इससे बाहर है, यानी कि साबुन बैग में हो या नहीं, मेरे पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। I sorry and I slammed the bag shut and strapped it. तो वो कह रहा है कि मैंने ज़ोर से बैग को शट किया, पूरी तरह से ज़ोर से बंद कर किया और उसकी जो तनिया थी उनको बाँध दिया। And found that I had pack my spectacles in it, और मैंने क्या पाया कि मैंने जो है अपने स्पेक्टिकल्स जो है उसी में ही पैक कर दिए हैं। And had to reopen it, और फिर क्या किया कि उसको दोबारा से खोलना पड़ा। देखिए जो नैरेटर है उसने कितनी बार बैग को बांधा, कितनी बार खोला, तो packing करना एक बहुत बड़ा सिरदर्द होता है, वो सभी के लिए होता है, मुझे भी बहुत इरिटेशन होती है। ठीक है, तो देखते हैं आगे क्या होता है। It got shut up finally at ten five P M. अब नैरेटर कहता है कि चलो मैंने अपने स्पेक्टिकल्स भी निकाल लिया, सब काम हो गया, और at last ten five P M पर ये सारा काम खत्म हुआ। And then there remain the hamper to do. Hamper means होता है बास्केट को कहा जा रहा है, जिसमें जो है खाने पीने का सामान, यूटेंसिल्स, ये सब चीज़ें रखी जाती हैं, इस तरह की एक टोकरी। अब जो है एक टोकरी पैक होने के लिए बच गई थी। Harry said that we should be wanting to wanting to start it less than twelve hours time and thought that he and George had better to do the rest. देखिए अब जो हैरिस होता है वो कहता है कि हमारी जो यात्रा है उसे शुरू होने में बारह घंटे से भी कम रह गए हैं। ठीक है, तो वो कहता है कि अच्छा होगा कि बाकी सामान को जॉर्ज और वो बांध ले, यानी कि अब जो हैम्पर बचा हुआ था तो वो कहते हैं कि हम दोनों बांध लें, बारह घंटे से भी कम बचे हैं हमारी ट्रैवलिंग के लिए। ठीक है, फिर क्या होता है, एंड I agreed, और इस बात पर मैं एग्री हो जाता हूँ कि चलो तुम बांध लो। एंड सेट डाउन, और मैं बैठ गया। And they had to had a go, और, और जो है उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। ठीक है, अभी तक तो देखिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वाला पार्ट, क्योंकि अभी तक तो नैरेटर जो है packing कर रहा था, वो दोनों बैठ कर देख रहे थे, लेकिन अब क्या होने वाला है, नैरेटर जो है बैठ गया आराम से और उन्होंने packing करना शुरू कर दिया, और वो बहुत ज़्यादा रायता फैलाने वाले हैं यहाँ पर, आप बहुत ध्यान से पढ़िए। ठीक है, they begin in a light hearted spirit. ठीक है, जब उन्होंने शुरू किया तो उन्होंने बहुत हल्के से ढंग से उसको बांधना शुरू किया उस सामान को। Evidently intended to show me how to do, मतलब उनका दिखाने का इरादा था कि हम दिखाएंगे कि कैसे होता है, तुमने तो कर लिया। I made no comment, मैंने इस पर कोई कमेंट नहीं किया कि चलो भाई तुम ही कर लो। I only waited, मैं केवल क्या कर रहा था, इंतजार किया मैंने केवल। With the exception of George, Harris is the worst packer in the world. वो क्या मान रहा था, वो मानता था कि एक्सेप्टेशन, उसकी एक्सेप्टेशन थी कि जो जॉर्ज है और हैरिस है वो बहुत बुरे पैकर हैं, यानी कि वो अच्छे से packing नहीं कर सकते। And I looked at the piles of plates and cups. अब उन्होंने क्या देखा कि जो कप्स हैं, पाइल्स हैं, उन्हें देखा, एंड कैटल्स को, एंड बोटल्स को, एंड जार्स को, एंड पाइज को, पीस पाइज को, and stoves and cakes and tomatoes etcetera. I felt that the thing would soon become exciting. मतलब ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पर फैली हुई पड़ी थी, कुछ खाने पीने की चीज़ें थी, कुछ बर्तन थे। तो मैं बैठकर सोच रहा था कि बहुत कुछ एक्साइटिंग होने वाला है, इतने सामान को पैक करने में तो इन्हें काफ़ी टाइम लगेगा। देखिए तो वो सबसे पहले क्या करती हैं, इट डिड. अब जो है जो मैं सोच रहा था वही हुआ। क्या हुआ? They started with with breaking a cup. तो उन्होंने जो है स्टार्टिंग कहाँ से की, एक कप को तोड़ने से उन्होंने शुरू किया, यानी कप तोड़ दिया उन्होंने। That was the first thing they did. वो पहला ही काम था जो उन्होंने सबसे पहले कर दिया। They they did that just to show you what they could do and to get you interested. तो देखिए यहाँ पर जो नैरेटर हैं वो बहुत यहाँ पर इंजॉय कर रहा है, बहुत मज़े ले रहा है कि किस तरह से जो है आ, काम होने वाला है। तो वो बताता है कि पहले तो उन्होंने कप को तोड़ दिया, सबसे पहले तो उन्होंने यही काम किया। और फिर वो कहता है कि उस उन्होंने जो है कप को तोड़ने के बाद वो पहली ऐसी चीज़ थी जो उन्होंने की थी। उन्होंने ऐसा केवल इसलिए किया कि वो कहते हैं इस इस चीज़ को कि जिससे कि तुम हमारी तरफ अपना ध्यान रख सको, तुम जो है इस चीज़ को, इस चीज़ में इंटरेस्टेड हो कि हम देखो किस तरह से packing कर रहे हैं। वो सारे दोस्त हैं वो आपस में एक दूसरे से मजाक कर रहे हैं, लेकिन जो अपनी कमजोरी है उसे कोई शो नहीं कर रहा है, ठीक है। Then Harris packed the strawberry jam jam on top of the tomato and squashed it. तो देखिए स्क्वैट मीन्स होता है कचुम्बर निकल जाना, कुचलना। तो क्या होता है, जो हैरिस होता है वो स्ट्रॉबेरी जैम को किसके ऊपर रख देता है, टमाटो के ऊपर रख देता है और उसका कचुम्बर निकल जाता है। And they had to pick out the tomato with teaspoon. अब वो क्या करते हैं, अब जब उसकी चटनी निकल जाती है, चटनी बन जाती है, तो उसे टी स्पून से उठाते हैं, ठीक है। And then it was George turn. अब क्या है, जॉर्ज की बारी आ गई थी। अब तो अभी तक तो उन्होंने उसने ऐसा किया हैरिस ने, अब जॉर्ज की बारी थी, उसने क्या किया, and he trod, trod means होता है पैर रखना, ऑन the butter. अब उसने क्या किया, बटर के ऊपर पैर रख दिया।
I didn't say anything, वो कह रहे हैं कि और मैंने तो कुछ नहीं कहा, but I came over the sat on the edge of the table and watch them. और वो कह रहा है कि मैं तो एक टेबल के ऊपर किनारे पर आकर बैठ गया और उन्हें जो है देखने लगा। अब यहाँ पर आप पूरा सीन देख पा रहे हैं कि किस तरह से पूरा इंटरेस्ट ले रहा है ये ऑथर है जो हमें कहानी सुना रहा है। I think ये जॉर्ज और हैरिस दोनों में से कोई सा भी एक होगा। तो यहाँ पर देखो उन्होंने पूरा सामान फैला के रखा हुआ है, कहीं कुछ गिरा पड़ा है और कहीं कुछ गिरा पड़ा हुआ है। और साथ में आप देख रहे हैं एक डॉग को, बहुत जल्दी से डॉग के बारे में भी बताया जाने वाला है। आप देख पा रहे हैं कि उसने मक्खन के ऊपर पैर रख दिया है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बहुत ही इंटरेस्टिंग है जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। हाँ, जॉर्ज, जॉर्ज ने जो है लिखा हुआ है George trod the butter, George जो है बटर के ऊपर पैर रख देता है। मुझे तो बहुत हंसी आ रही है इनकी बातें सुनकर। ठीक है, आगे देखते हैं। It irritate them more than anything I could have said, I felt that. तो देखिए यहाँ पर अब जॉर्ज की बारी आ गई है, जॉर्ज ने रख दिया है मक्खन के ऊपर पैर। तो यहाँ पर <laughs> नैरेटर कह रहा है मैंने तो कुछ नहीं कहा, परंतु मैं किनारे पर आकर बैठ गया, ये सब उसने बातें कही। उसने उन्हें इस बात की वजह से, मतलब उसकी इस बात की वजह से वो ज़्यादा चिढ़ने, चिड़न हुई उन्हें। शायद मैंने तो कहा होता, तो यहाँ पर जो नैरेटर है वो कह रहे हैं कि आ, मैंने कुछ कहा उससे पहले ही वो जो है मुझसे चिढ़ने लग जाते हैं। Irritate them more than anything I could have said, मतलब मैं कुछ कहता उससे वो चिढ़ने लग गए। तो देखिए क्या कहा जा रहा है आगे। I felt that, मुझे ऐसा महसूस हुआ, it made them nervous and excited. अब इस चीज़ से वो थोड़े नर्वस हो रहे थे और एक्साइटेड मतलब थोड़े पजल हो रहे थे, कंफ्यूज हो रहे थे वो। And they stepped on thing, और वो जो है चीज़ों के ऊपर पैर रख रहे थे। But put thing behind them, और क्या करते वो चीज़ों को अपने पीछे रख देते। And then could not find them, और जब वो उन्हें नहीं मिलती, when they wanted them, और फिर वो उन्हें ढूंढने लगते, मतलब चीज़ों को अपने पीछे रखते चले जा रहे थे और फिर उन्हें ढूंढ रहे थे। And they pay packed the pies at the bottom, अब उन्होंने क्या किया, पाइज को बिल्कुल नीचे रख दिया। पाइज क्या होता है, जैसे बन होते हैं और ब्रेड्स होती हैं, इसी तरह का होता है। तो उन्होंने उसे सब सॉफ्ट होता है उसे सबसे नीचे रख दिया। And put heavy things on top, और जो भारी चीज़ें थी वो ऊपर रख दी। And smash the pies in, और इससे क्या हुआ, जो पाइज थी पूरी स्मैश हो गई, वो पूरी कुचल सी गई। They upset salt every everything, उन्होंने क्या किया, जो जो सॉल्ट था, नमक था, वो हर एक चीज़ के ऊपर डाल दिया। मतलब इतने परेशान है वो packing करते हुए कि हर एक चीज़ को गिरा रहे हैं इधर उधर। And as for the butter I never saw two man do more with one and two pence. मतलब यहाँ पर वर्ड बताई गई है, पेंस का मीनिंग है यहाँ पर करेंसी, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि मैंने दो आदमियों को ऐसा कभी नहीं करते देखा बटर के साथ, जैसा कि उन्होंने कहा। वो कह रहे हैं कि उसकी कीमत एक या दो पेंस रही होगी उस बटर की। वो कह रहा है कि मैंने अपने पूरे जीवन में किसी भी इंसान को इस तरह से बटर को यूज़ करते हुए नहीं देखा। After George after George had got it off his slipper, slipper means होता है चप्पल, तो फिर जॉर्ज ने क्या किया, उसे अपनी चप्पल से हटाया। They try to put it in a kettle, और उन्होंने कोशिश की कि इसे केटल में डाल दिया जाए। It would not go in, अब वो जो है बटर उस केटल के अंदर नहीं जा रहा था। And was what in would not come out, और जो उसके अंदर था वो बाहर भी नहीं आ रहा था। They did scrape it out at last, अब उन्होंने अंत में क्या किया, उसे खुरचना शुरू कर दिया, स्क्रैप में उसे खुरचना शुरू कर दिया। And put it down on the chair, और फिर क्या किया, उसे चेयर के ऊपर रख दिया, मतलब वहाँ से हटाया जैसे तैसे करके और उसे फिर चेयर के ऊपर रख दिया। And Harris sat on it, और जो हैरी साथ होता है वो उस बटर के ऊपर ही बैठ जाता है। And it stuck on him, अब वो जो है उसके पीछे पैंट पर चिपक जाता है। अब जब चेयर के ऊपर रखा हुआ था और हैरिस जो है उसके ऊपर बैठ गया तो क्या होता, तो वो जो है उसके ऊपर चिपक जाता है। And they went looking for it all over the room, मतलब नैरेटर को देखो कैसे इंटरेस्ट ले रहा है, आराम से बैठा है, सारी चीज़ें देख रहा है, लेकिन बता कुछ नहीं रहा है। और ये चीज़ उन्हें बहुत इरिटेट कर रही थी कि ये जो है कुछ नहीं बता रहा है। अभी उसके साथ भी तो ऐसे ही हो रहा था ना पहले, चलो कोई बात नहीं। तो क्या होता है कि जो मक्खन होता है वो हैरिस के पीछे चिपक जाता है और वो उसे हर तरफ देखने लगते हैं, पूरे कमरे में उसको ढूँढने लगते हैं बटर को। I will take my oath, oath means यहाँ पर स्वेर यानी कि कसम खाते हैं वो। वो कहता है कि मैं कसम खाकर बोलूँगा, I put it down on the chair, कि मैंने तो उसे इस चेयर पर ही रखा था। सेड जॉर्ज, जॉर्ज ने कहा, staring at the empty seat. अब सीट तो खाली हो गई थी, अब उसने जो है उस चेयर की सीट के ऊपर घूरते हुए कहा कि मैंने तो उसे यहीं पर रखा था। वाह बेटे बहुत अच्छा चल रहा है। I saw you do it myself not a minute ago said Harris. तभी हैरिस भी बोलता है कि हाँ मैंने खुद देखा है तुम्हें ये करते हुए एक मिनट पहले ही। Then they started round the room again looking for it. अब उन्होंने जो है पूरे कमरे में उसे फिर से देखना शुरू कर दिया। And Then they met again in the centre and stare at one another. अब वो फिर से बीच में आ गए और एक दूसरे की तरफ उन्होंने देखना शुरू कर दिया। Most extraordinary thing I ever heard of said George. वो कह रहा है कि मैंने तो ऐसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग इससे पहले कभी नहीं सुनी कि मतलब अभी तो हमने यहीं पे रखा और वो गायब हो गया। सो मिस्टीरियस सेड हैरिस। वो कहते हैं कि कितनी मतलब रहस्यमयी बात है कि अचानक से गायब हो गया। Then George got round at the back of at the back of Harris and saw it. अब जो जॉर्ज होता है वो हैरिस के चारों तरफ देख देखता है और उसे उसके पीछे वो मक्खन दिख जाता है, वो बटर जो है चिपका हुआ उसकी ब्रिक दिख जाती है। वेयर क्राइड हैरिस, सॉरी यहाँ पर एक लाइन मिस हो गई है। Why here is it is all the time he exclaimed indignantly. अब वो कहता है कि देखो ये रहा, यहाँ पर है, ये देखो। <laughs> तो वो जो है ये ये बताता है कि देखो यहाँ पर है। वेयर क्राइड हैरिस, हैरिस चिल्लाता है कि कहाँ पर है। स्पिनिंग राउंड, चारों तरफ घूमते हुए कहता है कि कहाँ पर है। Stand still you can't you roared George. George चिल्लाकर कहता है कि रुको, खड़े रहो, क्या तुम खड़े नहीं हो सकते। Flying after it after him, वो उसके पीछे जाता है दौड़कर। And they got it off, और वो जो है उसे वहाँ से हटाते हैं। And packed it in the tea pot, और जैसे तैसे करके टी पॉट में वो उसे पैक कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक डॉग आ जाता है, मोंट मोरेंसी। मोंट मोरेंसी उनके डॉग का नाम है। Was in it all of course. अब जो है इन सभी चीज़ों के बीच में मोंटमोरेंसी भी आ जाता है। Montmorency's ambition in life, मतलब मोंटमोरेंसी जो डॉग था उसका केवल एक ही एम था जीवन का, is to get in the way and be sworn at. तो वो कहता, कहा जा रहा है कि उसके जीवन का तो बस एक, एक ही एम था कि किसी ना किसी तरह उसे अपनी टांग घुसानी थी वहाँ पर। If he can squirm in anywhere where he particularly is not wanted, मतलब ऐसा नहीं हो सकता था। अब जो मोंटमोरेंसी था उसका काम था कि हर एक चीज़ में वो रुकावट डाले और वो किसी भी स्थान पर पहुँच जाता था और क्या कर देता था, वो जहाँ पर भी जाता था वहीं पर गड़बड़ कर देता, अनवांटेड मतलब जो चीज़ हमें नहीं चाहिए थी वो कर देता था। And be a perfect nuisance, यानी कि वो एक सर दर्द बन जाता था, लोगों को पागल कर देता था। एंड मेक पीपल मैड मतलब लोगों को पागल बना देता था, एक सरदर्दी पैदा कर देता था। And have तो देखिए यहाँ पर किस तरह से डॉग को भगाया जा रहा है और डॉग किस तरह से यहाँ पर रिएक्ट कर रहा है। यहाँ पर लिखा है Montmorency got into a hamper. अब मोंटमोरेंसी जो है वो हैम्पर में, उस बास्केट में घुस जाता है। Before Harris could land him with the fry pan. इससे पह-, वो तब तक वहाँ पर रहता है जब तक हैरिस उसे फ्राई पैन से नहीं मारता है। तो चलिए डॉग की एक्टिविटी भी देख लेते हैं, वो किस तरह से पार्टिसिपेट करता है packing में। ठीक है, things thrown at his head. तो यहाँ पर बताया गया है कि वो बहुत गड़बड़ कर देता है, लोगों को बिल्कुल पागल बनाने वाला होता है। कि अब बताया जा रहा है कि उस पर चीज़ों को फेंकने लगे लोग, वो लोगों को इतना पागल कर देता था कि लोग जो है उसके सिर पर चीज़ें, चीज़ों को फेंक कर मारने लगे। Then he feels the his day has not been wasted. और जब वो ऐसा कर लेता था तो उसे ऐसा लगता था कि आज का दिन मेरा बेकार नहीं गया है। अगर वो ऐसा ना करे तो उसे लगता था कि मेरा आज का दिन पूरा बेकार चला गया है। To get somebody to stumble over him. तो यहाँ पर बताया गया है कि वो जो है पूरा, वो सोचता था कि पूरा दिन मेरा बेकार चला गया अगर ऐसी चीज़ें ना करें, और यही जो है उसका उद्देश्य होता था। And of course him steadily for an hour in his highest aim and object, and when he has succeed in accomplishing this his conceit become quite unbearable. तो देखिए यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, तो मतलब ये सब कामें वो काम वो करता था, वो तब तक इस काम को करता रहता था कि लोग जो है इतना सामान फैला देता था कि लोग जो है ठोकर खाकर गिरने लगते हैं। स्टम्बल मीन्स होता है, अ, ठोकर खाकर गिरना, बीच में ही घुसा रहता था और लोग जो है उससे, अ, ठोकर खाने लगते थे। और उसे जो है कर्स मीन्स होता है कोसना, और उसे घंटों तक कोसते रहते थे। मतलब इतना सामान फैला देता था कि लोग उसे घंटों तक कोसते रहते थे। और वो क्या करता था, जब वो इस कार्य की को करने में सफल हो जाता था, मतलब ही हैज सक्सीड, मतलब जब वो उस का-, काम को करने में सफल हो जाता था जो वो करना चाहता था, तब उसका जो अहंकार होता था वो असहनीय हो जाता था। जो उसका अहंकार होता था वो कैसा हो जाता, अनबियरेबल हो जाता था। वो इतना मतलब गुस्सा दिला देता था सामने वाले को। देखते हैं अब आगे क्या। He came and sat down on thing. उसने क्या किया, वो आया और उन चीज़ों के ऊपर बैठ गया जो फैलाई हुई थी। Just when they were wanted to be packed. ठीक है, किन चीज़ों को के ऊपर, जिन्हें वो अभी बांधना चाह रहे थे, जो उन्होंने बांधी नहीं थी, उन चीज़ों के ऊपर आकर बैठ जाता है। And he laboured under Under the fixed belief that whenever Harris and George reach out their hand for anything, it was his cold damp nose that they wanted. तो देखिए यहाँ पर क्या करता है डॉग, जब कभी क्या होता, जो हैरिस है और जॉर्ज है किसी चीज़ तक पहुँचने की कोशिश करते, उसे उठाने की कोशिश करते, उसकी डंप यानी कि उसकी जो गीली ठंडी नाक थी वो बीच में आ जाती थी, ठीक है, जब वो किसी चीज़ को ढूंढते होते थे। He put his leg into the jam. अब उसने और क्या एक काम किया, उसने अपना जो पैर था वो जैम के अंदर रख दिया। And he worried the teaspoon. अब उसे चिंता एक और चीज़ की हो रही थी कि उसने चम्मचों को जो है इधर उधर गिरा दिया। वरीड का मतलब है यहाँ पर टू स्प्रेड, उसे उसने जो है जो टीस्पून वहाँ पर रखी हुई थी उन सबको इधर उधर गिरा दिया। And he pretend that the lemons were rat. अब वहाँ पर बास्केट के अंदर क्या रखे हुए थे, लेमन्स रखे हुए थे, और वो ऐसे बहाना बना रहा था जी कि जैसे जो लेमन्स है वो रैट्स हैं, चूहे हैं वो। And got into the hamper, और हैम्पर के अंदर ही घुस जाता है। एंड किल्ड, ऐसे बहाना बना के दिखा रहा है, three of them before Harris could land him with the frying pan. तो वो जो है उनमें से तीन को पकड़ लेता है, यानी कि उन वो जो वहाँ पर लेमन्स रखे हैं उन्हें गिरा देता है, ऐसे कर दिखावा कर रहा है जैसे कि वो चूहों को पकड़ रहा है। और वो कब तक ऐसा कर, करता रहता है जब तक जो हैरिस है उसके ऊपर वार नहीं करता है फ्राइंग पैन, फ्राइंग पैन से। तो देखिए जो वो तीनों फ्रेंड हैं वो तो हैं ही जैसे हैं, लेकिन जो डॉग है वो उनसे भी ऊपर है, वो सामानों को फैलाने में, चीज़ों को फैलाने में बहुत आगे है। तो Harris and I encourage him, I did not encourage him, sorry and नहीं यहाँ पर सेड है, हैरिस सेड I encourage him. अब हैरिस जो है बहुत चिढ़ा हुआ है, तो हैरिस जो है मुझे कहता है कि तुम इसे एनकरेज कर रहे हो ये सब चीज़ करने के लिए। I did not encourage him, मैं जवाब देता हूँ कि मैंने उसे एनकरेज नहीं किया, मैंने उसे उत्साहित नहीं किया। A dog like that does not want any encouragement. वो कहता है कि इस तरह के डॉग को तो एनकरेजमेंट की ज़रूरत ही नहीं है। It is the natural original sin that is born in him that make him do things like that. वो कहता है कि ये तो नेचुरल थिंग है, ये तो इसका ओरिजिनल सिन है जो इसे जन्म से ही मिला है। ये चीज़ों को इस तरह से करना, इस तरह से फैलाना, ये तो ये जन्म से ही करते हैं, बहुत नेचुरल चीज़ है ये इसके लिए।
The packing was done at twelve fifty. अब जो packing थी वो कब तक पूरी हुई? ट्वेल्व फिफ्टी तक। And Harris sat on the big hamper, और जो हैरिस था वो उस बड़ी सी टोकरी के ऊपर बैठ गया, ठीक है। And said he hoped nothing would be found broken, और साथ में कहता भी क्या है कि ऐसी आशा करता हूँ कि कुछ सामान भी टूटा नहीं होगा। George said if that if anything was broken it was broken. अब जॉर्ज कहता है जो टूट जाएगा वो टूटेगा, जो टूट गया वो टूट गया। Which reflection seem to comfort him. अब ये बात, सारी बातें वो आपस में एक दूसरे से करते हैं। वो हैम्पर के ऊपर बैठा रहता है और कहता है कि जो टूटा है वो टूटा होगा, और इससे उसे राहत मिलती है, कंफर्ट मिलता है। ऐसा लगता है कि ऐसा बोलने से उसे राहत मिल रही है। He also said he was ready for bed, और वो साथ में क्या कहता है कि वो जो है बिस्तर पर जाने के लिए तैयार है। We are all ready for ready for bed. अब हम ही, हम सभी जो हैं बिस्तर पर जाने के लिए तैयार थे। Harris was to sleep with us that night. Harris को उस रात हमारे ही साथ सोना था। And we went upstair, इसलिए हम कहाँ चले गए? हम ऊपर चले गए। देखिए, वी टॉस्ड फॉर बेड्स, और हमने क्या किया? हमने वहाँ पर बेड के लिए टॉस किया कि किसे सोना है। हैरिस को मेरे साथ सोना था। And Harris had to sleep with me, और जो हैरिस था उसे अब मेरे साथ सोना था। He said, उसने कहा, do you prefer the inside और आउटसाइड जे। अब यहाँ पर लास्ट में नैरेटर का नाम निकल कर आया है, क्या है? जे। तो यहाँ पर वो कहता है कि तुम अंदर सोना चाहोगे जे या फिर बाहर। I said I generally prefer to sleep inside a bed. मैंने कहा कि मैं तो क्या करता हूँ, मैं अंदर सोना पसंद करता हूँ, ज़्यादातर अंदर सोना पसंद करता हूँ। Harris said it was odd. Odd means होता है अजीब। हैरिस ने कहा ये बहुत अजीब है। जॉर्ज सेड, अब जॉर्ज बोलता है what time shall I वो आई वेक you follow, कि अ, मैं तुम्हें कितने बजे जगाऊं, जॉर्ज पूछता है। हैरिस सेड सेवन, हैरिस ने कहा कि सात बजे। I said no six, वो कह-, मैं कहता हूँ कि नहीं छः बजे। Because I wanted to write some letters, क्योंकि मैं कुछ लेटर्स लिखना चाहता था। Harris and I had a bit of row of a row over it. अब हम दोनों में जो है इस बात को, रो का मतलब होता है कहा सुनी, हम दोनों के बीच इस बात को लेकर थोड़ी सी कहा सुनी हो गई। But at last spelt the difference, लेकिन लास्ट में मैटर कहाँ पर फिक्स होता है, And said half past six और बात होती है फिक्स साढ़े छः बजे, यानी कि ना तो उसकी बात रही और ना मेरी, तो साढ़े छः बजे फिक्स कर दिया जाता है। Wake us at six thirty George, we said, हमने कहा कि हमें छः बजकर तीस बज तीस पर जगाना है, छः तीस पर जगाना है। देखिए, जॉर्ज मेड नो आंसर, अब जॉर्ज ने कोई जवाब नहीं दिया। And we found on going over, अब हमने जाकर देखा कि वो तो सो गया है, ओवर का मतलब ऊपर चला गया, मतलब वो तो पूरी तरह से सो गया है। That he had been asleep for some time, यानी कि वो कुछ समय पहले ही सो गया है। So we place the bath where he could tumble into it on getting out in the morning. अब वो यहाँ पर भी मजाक के मूड में है और उन्होंने क्या किया, हमने जो है नहाने के टब को वहाँ पर रख दिया जहाँ पर वो सोया हुआ था। क्यों? And went to bed ourself, कि जिससे वो उठे और इसके अंदर ही, पानी के अंदर ही गिर पड़े और अब हम सोने के लिए चले गए। ठीक है, तो ये आपकी स्टोरी थी। ये एक, ये जो स्टोरी थी ये एक एक्सट्रैक्ट है, ये एक बुक से ली गई है और बुक का नाम क्या है, three man in a boat. ये इसका पूरा टाइटल है। इस बुक से ये छोटा सा एक एक्सट्रैक्ट लिया गया है। तो कैसी लगी आपको स्टोरी? अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं ऐसी ही कुछ और वीडियोस के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यहाँ पर हम सभी टॉपिक क्लियर कर रहे हैं ग्रामर के भी, नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक। तो अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप लिखकर बता सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।